अरे भारतिय जनसंग से लेकर भारतिय जनता पाटी तक हमने कहा था कि हम 370 धारा को जब भी हमें मौका मिले का हटाएंगे एक देश में दो निसान, दो प्रधान, दो विधान नहीं चल सकते हैं और हमने हटा कर दिखाया जब पूर्ण बहुमत मिला नरेंदर भाई के उड़ गया है तो इससे क्रेडेंशल बनते हैं हमने जब से भी राम जनुवें आंदोलन हुआ हमने क्लियर कट स्टेंड पालंपूर बीजेपी कारेकारणी में लिया था कि हम मानते हैं कि वही जगे पे राम मंदिर बनना चाहिए अब जब नरेंदर मोदी जी को सारी समस् को सुलजा कर देश की जन्ता भूमी पूजन करते हुए देखती है सिला नियास करते हुए देखती है तब भरोसा बढ़ता है हमने कहा था कि हम इस देश में कॉमन सिविल कोड के पैरवी करेंगे और अगर हम पावर में आते हैं तो इसको लाएंगे 1950 में कहा था और आज कॉमन सिविल कोड के लिए भारत के तीन दाज्यों ने इनिसिटिव लेया है एक चर्चा बहस छिड़ी है कुछी समय में तीन दाज्यों में कॉमन सिविल कोड आपको दिखाई पड़ेगा हमने कहा था कि किसी भी पंथ निर्पेक्स देश के अंदर ध पलतलाक को हम समात्त करेंगे हमने करकर दिखाया है